pappu yadav जी अपनी पार्टी का विलय कांग्रेस में कर दिया और कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल ने विलय करवाने के बाद उनको एक टिकट भी देने से इनकार कर दिया। कांग्रेसी पता नहीं कैसे हैं कि पूरी पार्टी का विलय कराने के बाद एक टिकट भी नहीं दिया। कि आज कांग्रेस को दर दर भटकना पड़ रहा है, लेकिन लोग सुन नहीं रहे हैं। जिस प्रकार से एक टिकट के लिए pappu yadav को गिड़गिड़ाने के लिए मजबूर किया है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं DTW 24 news और मैं हूं आपके साथ दिव्या पांडे। इस वक्त हम मौजूद हैं BJP कार्यालय में। हमारे साथ बात करने के लिए BJP के प्रदेश प्रवक्ता राकेश सिंह हैं। अब इनसे ही बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि देखिए pappu yadav ने अब निर्दलीय चुनाव लड़ने की घोषणा भी कर दी है और पूरी मन से अब वो निर्दलीय चुनाव लड़ने को तैयार है, वो भी पूर्णिया से। लेकिन pappu yadav ने कहा है कि अब जो है कांग्रेस की अब सरकार बनाएंगे और हरी झंडी लहराएंगे। क्या कहिएगा, pappu yadav अब निर्दलीय चुनाव लड़ने लगे, तैयारी में लग गए हैं।
देखिए, pappu yadav का यही हर्ष होना था। pappu yadav के साथ कांग्रेस एवं राष्ट्रीय जनता दल, खास करके लालू प्रसाद जी ने धोखा देने का काम किया है।
हम्म,
pappu yadav जी अपनी पार्टी का विलय कांग्रेस में कर दिया और कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल ने विलय करवाने के बाद उनको एक टिकट भी देने से इनकार कर दिया।
हम्म।
pappu yadav जी अब न घर के रहे न घाट के रहे।
तो कांग्रेस भी कह रही है और राजद भी कह रहे थे, ऐसा थोड़ी हम बोले थे कि हम उनको पूर्णिया से टिकट देंगे।
देखिए, कांग्रेस को पता है, कांग्रेस को देश की जनता जानती है, कांग्रेस आखिर चाहती क्या है।
हम्म।
कब तक लालू जी के बैसाखी के सहारे कांग्रेस चलेगी। एक नेता ने अपने पूरी पार्टी का विलय एक सीट के लिए कर दिया और वो कैसा गठबंधन है, कैसे लोग हैं कांग्रेस में, पता नहीं कैसे नेता हैं जो एक सीट भी नहीं दे पाया उस पार्टी को, और आज वह पार्टी फिर से रोड पर आ गई। उस पार्टी के नेता pappu yadav जी फिर से रोड पर आ गए।
रोड पे कहा है, वो तो तैयारी में लग गए हैं और घोषणा भी कर दिए कि वो पूर्णिया से निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे।
देखिए, वो निर्दलीय लड़ेंगे ना, अपनी पार्टी का भी अपनी
तो जीत तो उनकी तय है पूर्णिया से, क्योंकि एक साल से वो पूरा तैयारी कर लिए थे।
हार जीत की बात बाद में होगी, पहले तो उन्होंने अपनी पार्टी का विलय कांग्रेस में कर दिया। और कांग्रेसी पता नहीं कैसे हैं कि पूरी पार्टी का विलय कराने के बाद एक टिकट भी नहीं दिया। pappu yadav जी दर दर भटक रहे हैं, राहुल गांधी जी और tejashwi yadav एक गाड़ी की सवारी कर रहे हैं, लेकिन pappu yadav का ख्याल नहीं रखा।
लेकिन फिर भी pappu yadav जो तैयारी में लग गए हैं कि पीएम बनाएंगे राहुल गांधी को और अपनी सरकार बनाएंगे कांग्रेस।
pappu yadav जी क्या करेंगे अब जब कांग्रेस में चले गए तो pappu yadav.
राजनीति किया है, पूर्व सांसद रहे हैं, उनको लगता है हम क्या कहें। राहुल गांधी को क्या कहें कि राहुल गांधी को नहीं बनाएंगे, मोदी जी को बनाएंगे। अरे मोदी जी को तो देश की जनता बनाने में लगी है। pappu yadav जी गए थे राहुल गांधी को बनाने, लेकिन pappu yadav को ही ठगने का काम कांग्रेस ने किया। ये कांग्रेस के युवराज राहुल गांधी इसी तरह देश की जनता को ठगने का काम किया। पूरी कांग्रेस पार्टी देश की जनता को ठगने का काम किया, जिसका नतीजा है कि आज कांग्रेस को दर दर भटकना पड़ रहा है, लेकिन लोग सुन नहीं रहे हैं। जिस प्रकार से एक टिकट के लिए pappu yadav को गिड़गिड़ाने के लिए मजबूर किया है, उसी तरह कांग्रेसी याद रखे, बिहार की जनता और देश की जनता एक सीट के लिए कांग्रेस की नाक रगड़वा देगी।
क्या कहेगा, जिस तरह से नरेंद्र मोदी 2024 छोड़ 2047 की तैयारी में लगे हुए हैं, वैसे ही lalu prasad yadav लोकसभा चुनाव की तैयारी से छोड़ वो विधानसभा की तैयारी में लगे हैं। इनका निशाना है कि विधानसभा चुनाव में अपनी सीट जीतनी है और मुख्यमंत्री tejashwi yadav को बनानी है।
सपने देखें, क्या दिक्कत है, सपने देखना कोई गलत थोड़े है,
अच्छा,
लेकिन lalu prasad जी का सपना पूरा नहीं होगा। वो जा
तब तो यानी कि फिर से नरेंद्र मोदी भी जो 2047 की तैयारी कर रहे हैं तो वो भी सपने देख रहे हैं, 2024 में भी जीत जाए तो वही ज्यादा है।
नरेंद्र मोदी कभी सपने नहीं देखा।
अच्छा,
नरेंद्र मोदी हमेशा हकीकत में जीते हैं, सपनों की दुनिया में नहीं रहते हैं वो। वो उस हकीकत को देखते हैं। उन्होंने गरीबी को देखा है, उन्हें जुल्म को देखा है, कांग्रेस की भ्रष्टाचार को देखा है, इसलिए नरेंद्र मोदी हकीकत में जीते हैं। ये लोग सपने पालने वाले लोग हैं जो
कहा जा रहा है कि नरेंद्र मोदी जनता को सपना दिखा रहे हैं, ये ये वादे करते हैं कि पंद्रह पंद्रह लाख रुपए देंगे और बीस कितने रोजगार देंगे, और रोजगार के नाम पे कुछ दिए नहीं, पांच किलो राशन दे रहे हैं, उसी पे हो गया।
कौन पाँच किलो अनाज देने का काम किया था क्या लालू जी के परिवार के लोगों ने?
हम्म।
अरे वो भी अनाज को छीनने का काम किया, पशुओं का चारा खा गया। उस पार्टी के नेता क्या बोलेंगे? जो पशुओं को चारा खा जाएगा, मनुष्य का निवाला खा गया, उससे क्या उम्मीद करेंगे देश की जनता और बिहार की जनता? बिहार की जनता इनके झांसे में आने वाली नहीं है। बिहार की जनता जवाब देगी।
ये थे राकेश सिंह जो अपनी बात को साफ तौर पे रखा। जिस तरह से pappu yadav जो है निर्दलीय चुनाव लड़ने की तैयारी में जुट चुके हैं, वो भी पूर्णिया से, क्योंकि उनका तय था कि पूर्णिया छोड़ के वो कहीं और से चुनाव नहीं लड़ेंगे। राजद भी उन्हें ऑफर दे रही थी कि मधेपुरा से लड़ लीजिए, औरंगाबाद से, कांग्रेस भी उन्हें मधेपुरा लड़ा रही थी, क्योंकि अब कांग्रेस के खाते में भी राजद जो है पूर्णिया सीट नहीं दी, लेकिन मन बना लिए pappu yadav और पूरी जोर शोर से तैयारी में भी जुट गए हैं, वो भी पूर्णिया से चुनाव लड़ने के लिए। और दूसरी बात कर दी जाए तो जिस तरह से नरेंद्र मोदी 2024 छोड़ दो की तैयारी में जुटे हैं कि दो में फिर से एक बार प्रधानमंत्री बनेंगे, उसी तरह lalu prasad yadav लोकसभा चुनाव को देखते हुए उन्होंने विधानसभा चुनाव की तैयारी में लगे हुए हैं, क्योंकि उनको अपने बेटे tejashwi yadav को 2025 में मुख्यमंत्री बनाना है। लेकिन BJP एनडीए गठबंधन की कहना है कि lalu yadav सपना देखे, सपना देखना कोई बुरी बात नहीं है। फिलहाल हमारी खबर में इतना ही है। आप लोग देख रहे थे DTW 24 news. धन्यवाद।